आज आजादी के बाद एक ही पार्टी के 55 सालों को एक तरफ रखिए और दूसरी तरफ केंद्र में हमारे बीते 55 महीनों को रखकर तुलना कीजिए। अरुणाचल और पूरे नॉर्थ ईस्ट के लिए क्या काम हुए हैं, इसकी तस्वीर आपके सामने साफ हो जाएगी। अरुणाचल के पास तो समृद्ध जल संपदा है, यहां बिजली पैदा करने की अभूतपूर्व क्षमता है, लेकिन विकास उस गति से नहीं हो पा रहा था जैसा होना चाहिए था। ये देश की सुरक्षा से जुड़ा एक महत्वपूर्ण क्षेत्र रहा है, स्ट्रेटेजिक लिहाज से अहम क्षेत्र रहा है, फिर भी यहां आवश्यक सुविधाओं का निर्माण नहीं हुआ है। स्थिति ये थी कि ना तो यहां के नौजवानों की परवाह की गई और ना ही सीमा पर डटे जवानों की। साथियों, पहले की सरकारों ने इस बात पर कम ही ध्यान दिया कि इस क्षेत्र को नजरअंदाज करने से यहां के लोगों को परे, कितनी परेशानी और तकलीफ होती है। देश को, और आप देखते हैं दशकों से मांग हो रही थी कि Arunachal Pradesh समेत यहां के तमाम क्षेत्रों में आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है, लेकिन पहले वालों ने इसकी भी परवाह नहीं की। साथियों, इस सरकार द्वारा इस स्थिति को बदलने का निरंतर प्रयास किया जा रहा है। मैं बार-बार कहता आया हूं कि न्यू इंडिया तभी अपनी पूरी शक्ति से विकसित हो पाएगा जब पूर्वी भारत, नॉर्थ ईस्ट का तेज गति से विकास होगा। ये विकास संसाधनों का भी है और संस्कृति के गौरव का भी है। ये विकास अलग-अलग क्षेत्रों को जोड़ने का भी है और जन-जन को भी जोड़ने का है।